और अब भी ये इंसिस्ट कर रहे हैं कि या तो उन्हें एक स्टेट बना दिया जाए, कंप्लीट स्टेटहुड प्रोवाइड कर दी जाए, कन्फर कर दी जाए लद्दाख को, या फिर special status. Hello students, welcome back to Paathshala classes. Myself Aditya and I welcome you to the next lecture of current affairs series targeting CLAT and AILET 2025. So आज का टॉपिक जो हमारा वीडियो का है that is Ladakh conflict. इस टॉपिक को हम लोग दो सक्सेसिव वीडियोस में डिस्कस करेंगे। ये इस टॉपिक का पार्ट 1 है जिसमें हम लोग लद्दाख का स्टेटस क्या है और जो इनिशियल डिमांड जो थे लद्दाख के गवर्नमेंट, लद्दाख द्वारा टू यूनियन मिनिस्ट्री, वो क्या थे उसको एक ब्रीफ फॉर्म में देखेंगे। एंड the next video हम जो 6 शेड्यूल है और एग्जैक्टली क्या क्या डिमांड्स है उसको इन अ कॉम्प्रिहेंसिव वे में नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। सो विदाउट फर्दर डिले शुरू करते हैं हम आज का lecture, that is Ladakh memorandum to the government. आपने जनवरी, फरवरी, मार्च के अराउंड बहुत ज़्यादा न्यूज़ में सुना होगा कि लद्दाख में काफ़ी प्रोटेस्ट चल रहे हैं। आपने सोनम वांगचुक का भी नाम सुना होगा। लद्दाख में 21 डे हंगर स्ट्राइक बहुत बार किए गए, ऑर्गेनाइज किए गए by Sonam Wangchuk and multiple political parties. उनके कुछ डिमांड्स थे फ्रॉम the union government जो जिसका वो फुलफिलमेंट चाहते थे। इसके लिए उन्होंने काफ़ी प्रोटेस्ट किए एंड उसी टॉपिक को हम लोग दोनों पार्ट्स में डिस्कस करेंगे। Why in news? Recently in the month of January this year, Ladakh's two key social political conglomerates, ये पॉलिटिकल पार्टीज मान सकते हैं या बॉडीज मान सकते हैं, Leh Apex Body and Kargil Democratic Alliance, ये दो इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल बॉडीज हैं वहाँ की, ये पॉलिटिकल यूनिट्स हैं। जो ले एपेक्स बॉडी है ये रिप्रेजेंट करती हैं Buddhist and local political parties को, और जो कारगिल डेमोक्रेटिक अलायंस है वो रिप्रेजेंट करती हैं मुस्लिम पॉपुलेशन और पॉलिटिकल पार्टीज को। ये दोनों बॉडीज इन दोनों सेक्शंस को रिप्रेजेंट करती हैं और इन्हीं ने एक मेमोरेंडम सबमिट किया था to the Ministry of Home Affairs कि उनकी ये डिमांड है regarding the Ladakh, regarding the statehood of Ladakh. जैसा आपको पता है आर्टिकल 370 के जब कुछ प्रोविजंस एब्रोगेट कर दिए गए उसके बाद स्टेट ऑफ जम्मू कश्मीर को दो यूनियन टेरिटरीज में डिवाइड कर दिया गया, that is Jammu and Kashmir and second was Ladakh. लेकिन जम्मू एंड कश्मीर को भी लेजिस्लेटिव असेंबली देने की बात छेड़ी गई, उनको भी शायद आगे चल के लेजिस्लेटिव असेंबली उन्हें प्रोवाइड की जाएगी, लेकिन लद्दाख को ऐसा कुछ नहीं दिया। Submitted a memorandum to the Ministry of Home Affairs, किसे दिया? मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, जिसके मिनिस्टर हैं Amit Shah, as part of its ongoing dialogue with the centre over a series of fresh demands from the region. These demands include extending the territorial control of Ladakh up to Gilgit-Baltistan in Pakistan occupied Kashmir, that is shortly known as POK. जो POK का पार्ट है गिलगित बाल्टिस्तान ये हिस्टोरिकली इंडिपेंडेंस के पहले लद्दाख के एरिया में आता था, तो उनकी ये भी एक डिमांड है अमंग मैनी अदर डिमांड्स कि इस एरिया को जो है एक यूनिफाइड लद्दाख में, लद्दाख एज अ स्टेट जो बनेगा आगे चल के, जिसकी डिमांड है उसमें इन्हें इंक्लूड किया जाए। Moving forward, the parties have also demanded special status for Ladakh under the sixth schedule for the Indian Constitution. Indian Constitution में काफी शेड्यूल्स हैं एज you know, उसमें से एक शेड्यूल है सिक्स्थ शेड्यूल। इसको डिटेल में हम लोग नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे, लेकिन अगर ब्रीफली इंट्रोड्यूस करूं तो सिक्स्थ शेड्यूल जो है कुछ स्टेट्स को, खासकर नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स को एक स्पेशल स्टेटस ग्रांट करता है रिगार्डिंग their tribal population, क्योंकि वो ट्राइबल पॉपुलेशन से डोमिनेटेड है, तो एक ना स्पेशल स्टेटस दिया जाता है जिसमें उनकी कोई ऑटोनोमस बॉडीज हैं जिसका फॉर्मेशन होता है इस शेड्यूल के थ्रू, जिसको हम लेटर पार्ट में डिस्कस करेंगे डिटेल में। लेकिन अभी हमारा ध्यान किस पे है कि लद्दाख ने डिमांड किया है, इन दोनों पार्टीज ने, पॉलिटिकल ग्रुप्स ने डिमांड किया है कि इनको एक स्पेशल स्टेटस प्रोवाइड किया जाए with like the rest of the north eastern states, और इन्हें सिक्स शेड्यूल में इंक्लूड किया जाए। In 2023 centre formed a high powered committee. So in memorandums और डिमांड्स को देखते हुए यूनियन गवर्नमेंट ने कमेटी फॉर्म करी थी कि कमेटी का काम क्या है देखना कि क्या इन्हें स्टेटहुड दी जाए या क्या इन्हें सिक्स शेड्यूल में इंक्लूड किया जाए या ना किया जाए। और इस कमेटी को हेड किसने किया था? Minister of state Nityanand Rai. एक और सवाल पूछा जा सकता है, ये हाई पावर कमेटी में कितने मेंबर्स थे? इस कमेटी में टोटल 17 मेंबर्स थे। 17 मेंबर की कमेटी फॉर्म करी गई थी to look after this issue, और एक कब फॉर्म करी गई थी? 2022। In 2024, these bodies submitted a written memorandum to pave the way for more structured talks between New Delhi, मतलब New Delhi या metaphor है for Union government, and Ladakh over the list of demands. आगे चलते हैं, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा करंट स्टेटस ऑफ लद्दाख, कि लद्दाख की जो हिस्ट्री क्या रही है और उसका अभी प्रेजेंट स्टेटस क्या है। Ladakh was spread over 59,146 square kilometres, ये लद्दाख का टोटल एरिया है, and was a part of Kashmir division of the erstwhile state of Jammu and Kashmir. जो 2019 तक जम्मू एंड कश्मीर क्या था, स्टेट, उसका एक पार्ट था that was Ladakh. आज के दिन में आफ्टर the 2019 amendment, जिससे आर्टिकल 370 के कुछ प्रोविजंस को जो स्टेट ऑफ जम्मू कश्मीर को स्पेशल स्टेटस कन्फर करता था उसे हटा दिया गया है, एंड तब से लद्दाख क्या बन गया है, यूनियन टेरिटरी। एंड इसमें दो स्टेट्स, दो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, that is Leh and next is Kargil.
It was carved out as one of the union territories, the other being Jammu and Kashmir, out of the state on August 5, 2019. ये वैसे बहुत पुराना डेटा है, पुरानी डेट्स हैं, लेकिन आप लोग याद रखिएगा कि आर्टिकल 370 कब एब्रोगेट किया गया था, August 5, 2019, as the center ended the special status to the region under Article 370. The region witnessed a divided reaction to the center's moves to abrogate Article 370 and Article 35A, provisions that granted exclusive rights to the locals over land, jobs and natural resources. ये स्टेटस आपको पता है, स्पेशल स्टेटस क्या था कि वहाँ की जो प्रॉपर्टीज हैं या वहाँ के जो लैंड है उस पर राइट किसका था, सिर्फ the people who are a domicile of state of Jammu and Kashmir. लेकिन आर्टिकल 370 के बाद बाकी outside people out living outside the state of Jammu and Kashmir, उन्हें भी राइट दिया गया कि वहाँ प्रॉपर्टी बाय कर सकते हैं, वहाँ पे रह सकते हैं, एक्सेट्रा। और यहाँ पे लिखा है region witness a divided reaction. Divided reaction क्यों? क्योंकि इनिशियली जो स्टेट ऑफ लेह था वो सपोर्ट कर रहा था, कि वो खुश था कि उन्हें यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है, क्योंकि जब state of Jammu and Kashmir में ये लद्दाख का पार्ट इंक्लूडेड था, लेह का पार्ट इंक्लूडेड था, तो उनके लिए काम नहीं किया जा रहा था। जो पॉलिटिकल पार्टीज थी, गवर्नमेंट थी, उसमें रिप्रेजेंटेशन ज़्यादातर जम्मू के डिस्ट्रिक्ट का था, कश्मीर के डिस्ट्रिक्ट का था, श्रीनगर का था, लेकिन लेह के पार्ट का रिप्रेजेंटेशन नहीं था। तो इनिशियली वो खुश थे decision that granting exclusive rights to locals over land, jobs and natural resources. Leh for many decades supported the demand for the union territory status because it felt neglected by erstwhile state government. जैसे मैंने बताया कि जो स्टेट गवर्नमेंट थी उसमें लेह के लोगों का रिप्रेजेंटेशन कम था, इसलिए वो शुरू में डिसीजन से खुश थे, which was dominated by politicians from Kashmir and Jammu. लेकिन ऑन the contrary जो कारगिल वाला डिवीजन था वो इस डिसीजन से खुश नहीं थे। वो अब भी यही चाहते थे और अब भी यही इंसिस्ट कर रहे हैं कि या तो उन्हें एक स्टेट बना दिया जाए, कंप्लीट स्टेटहुड प्रोवाइड कर दी जाए, कन्फर कर दी जाए लद्दाख को, या फिर स्पेशल स्टेटस दे दिया जाए अंडर 6 शेड्यूल, या तो उन्हें वापस से जम्मू एंड कश्मीर में रीयूनिफाई कर दिया जाए। However, Kargil after events of 2019 has been insisting on reunification with the state of Kashmir. It is governed by two elected hill councils. ये इंपॉर्टेंट है। जो दोनों डिस्ट्रिक्ट्स हैं आज के दिन में under the union territory of Ladakh, उन दोनों को कौन कौन गवर्न करता है? दोनों को गवर्न करते हैं दो separate councils, that is Ladakh Autonomous Hill Development Council Kargil and similarly Ladakh Autonomous Hill Development Council Leh. Leh जो सिटी है that is dominated by Buddhist. Overall Ladakh is Muslim majority, Ladakh has Muslim majority, लेकिन लेह में क्या है, बुद्धिस्ट मेजोरिटी है, और कारगिल में क्या है, मुस्लिम मेजोरिटी है।
आज की वीडियो में इतना ही। जैसे मैंने बताया, this is the part 1 of the Ladakh conflict. इस वीडियो में बस हमने इंट्रोडक्टरी पार्ट देखा कि क्या क्या डिमांड्स थे और प्रेजेंट स्टेटस ऑफ लद्दाख क्या है। अब इसी को हम लोग कॉम्प्रिहेंसिवली देखेंगे कि क्या क्या डिमांड्स थे, उन डिमांड्स को स्टडी करेंगे एंड जो सिक्स शेड्यूल का बार बार रेफरेंस लिया जा रहा है उस सिक्स शेड्यूल के अंदर ऐसा क्या प्रोवाइड किया जा सकता है जिसके लोग डिमांड कर रहे हैं। That will be discuss in the next video. Thank you. For further updates please subscribe to our YouTube channel and you may please join our Telegram group. Thank you.